श्री राधे राधे। भक्तों, आप लोगों ने ये तो सुना ही है कि भगवान के नाम की अनंत महिमा संत लोगों ने साधना करके दिखला दिया और बहुत शक्ति प्रकट किया जिन्होंने साधना किया। लेकिन अविश्वास करने वालों की भी कमी नहीं है। अभी मैं आपको इसी संबंध की एक पवित्र कथा सुना रहा हूं जो चरणदास जी के जीवन की है। चरणदास जी की पवित्र चरितावली का परिशिष्ट आप सुन रहे थे। तो मैंने आपको ये सुनाया था कि उनकी निगाह पड़ते ही वो बच्ची जो थी वो रूपांतरित होकर के पुत्र रूप में हो गई थी। नाम महिमा का वर्णन महाराज जी करते थे और एक दिन ऐसा वर्णन किया कि नल नील के द्वारा नाम के बल से समुद्र पर पत्थर तैरा दिया गया था। हनुमान जी राम लिखते थे, नल नील उसको शिल्प कला के द्वारा जोड़ते थे और वो तैरते थे राम नाम के प्रताप से। तो उनके शिष्य थे, कोई कोई शिष्य ऐसे थे जिनको थोड़ा सा संदेह हुआ। तो उन्होंने कहा कि शास्त्र में तो ऐसी बहुत सी बातें लिखी हैं महाराज जी, पर कोई प्रत्यक्ष दिखाए तब तो समझा जाए। तो चरणदास जी ने महाराज उसी समय एक लीला ऐसी कर दी। संत विलास ग्रंथ में उसका वर्णन है। तब ही शिला एक मंगवाई, नौ मन तेरह सेर तुलाई, तापर हरिनाम लिख दीनो, जमुना नीर बहावन कीनो। देख सब लोग सब जय जय करहीं, और वचन न आवे शीश पग धरहीं। समझ में आ गया होगा आपको। महाराज जी ने, चरणदास जी ने एक बड़ी सी शिला मंगाई। वो छिद्रित वाली नहीं है जो कई जगह वो पोरस स्टोन होता है, अंदर छेद छेद भरे रहते हैं तो पानी में तैर जाता। मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। वो ठोस शिला मंगाई थी, जैसे पत्थर होता है ना जो मकान बनने में लगता है, ऐसे पत्थर।
तो वो नौ मन तेरह सेर वज़न था। आप समझ लीजिए कि लगभग चार क्विंटल के आसपास समझिए था, इतनी बड़ी शिला थी। उस पर महाराज जी ने, चरणदास जी ने राम नाम लिखा और यमुना जी में कहा कि इसको यमुना जी में फेंको। यमुना जी के जल में डाली गई वो शिला इतनी भारी, वो पोरस वाली शिला नहीं थी, छिद्र वाली नहीं थी, पोली पोली जो होती है वो नहीं थी, ठोस शिला थी। और राम नाम लिख करके महाराज जी ने यमुना जी में डलवाया, वो तैरने लगी। सब लोग जय जयकार करने लगे। राम नाम का प्रत्यक्ष चमत्कार दिखलाई पड़ा। लोग चकित रह गए देखकर। ऐसी पवित्र लीलाएँ उनके जीवन में हुई थी, बहुत हुई थी। एक बार तो एक मतवाला हाथी अपने स्थान से निकल करके भागा और भागता हुआ एक मोहल्ला है बिल्ली मार, तो बिल्ली मार मोहल्ले में चरणदास जी के आश्रम के सामने पहुँचा। वो बिल्ली मार मोहल्ले में चरणदास जी का आश्रम है, तो वहीं आश्रम के सामने पहुँचा और भीतर घुस करके आँगन में पहुँच गया महाराज। लोग सब भयभीत होकर भागने लगे। अब गेट बड़ा था तो हाथी घुस गया। तो चरणदास जी ने कहा, डरो नहीं, डरो नहीं, ये दर्शन करने के लिए आया है हाथी। हाथी आँगन में लगे पौधों को बचाता हुआ चरणदास जी के पास पहुँच गया और तीन बार सूंड से उनके चरण स्पर्श करके उसे माथे से लगाया। चरणदास जी के चरण में अपना सूंड छुआता था और फिर माथे से लगाता था, तीन बार किया। और चरणदास जी ने उसे एक लड्डू दिया जो उसने खा लिया। तब उन्होंने उससे कहा, आप घर जाओ और हरि का भजन करो। आज्ञा पाते ही वो पीछे हटा हाथी और अपने स्थान को चला गया। तीसरे दिन उसने यमुना स्नान किया और वहीं शरीर त्याग किया। चरणदास जी महाराज की कृपा से उसकी सदगति हो गई। कैसा दैवी संस्कार का जीव था कि उसको ये पता चल गया था कि मृत्यु आ गई उसकी, और चरणदास जी एक ऐसे महान संत हैं जिनके आशीर्वाद और प्रसाद से उस जीव का उद्धार हो जाएगा। इसलिए तो आया था वो दर्शन करने, प्रसाद लेने, आशीर्वाद लेने।
और महाराज जी ने लड्डू उसको खिला दिया, आशीर्वाद दे दिया और ये भी कहा कि जाओ भगवान का भजन करो, हरि का भजन करो। और उसने तीन दिन भजन किया गुरुदेव की आज्ञा से। उसके बाद यमुना जी के किनारे पहुंचकर स्नान करके वहीं लेट गया, वहीं शरीर छोड़ दिया हाथी ने। और ऐसा चमत्कारी जीवन था भक्तों। उन्होंने अपना भी इसी तरह से चमत्कारमय देह त्याग किया था भक्तों। सन अठारह सौ अठारह में। अब आप ये समझ लीजिए कि दो सौ दो वर्ष हो गए, दो हजार बीस चल रहा है, सन दो हजार बीस चल रहा है और सन अठारह सौ अठारह की बात है, दो हजार दो वर्ष हो गए, नहीं दो सौ दो, दो हजार दो नहीं, दो सौ दो, दो सौ दो वर्ष हो गए। सन अठारह सौ अठारह तो अब से दो सौ दो वर्ष पहले की बात। उस समय महाराज जी की आयु ज्यादा नहीं थी, अड़सठ वर्ष की थी। उन्होंने अपने शिष्यों को बता दिया था कि वे बारह वर्ष बाद शरीर त्याग देंगे। जब उन्होंने बताया था तब अड़सठ साल के थे और ये कहा था कि बारह वर्ष बाद शरीर त्याग देंगे। तो बारह वर्ष बाद अस्सी साल हो जाएंगे, अड़सठ साल के थे तो बारह वर्ष बाद मतलब अस्सी साल के हो जाएंगे, तब त्यागना है। लेकिन बता दिया बारह वर्ष पहले ही। तो शरीर त्यागने के समय से छह मास पूर्व उनके पांच हजार वेशधारी शिष्य इकट्ठा हो गए थे। महाराज जिस कार्य के लिए उनका जन्म हुआ था, प्राकट्य हुआ था, वो कार्य पूरा हो चुका था। बारह साल पहले बता दिया, फिर छह महीने पहले बता दिया। और इसलिए उन्होंने अपने शिष्यों को एक दिन बुलाकर कहा, अब हम निज धाम को जाएंगे। अरे तो, तो बहुत सामर्थ्यवान संत थे ना, उनको सब भविष्य प्रत्यक्ष देखना ही पड़ता था। भक्त भावनी ग्रंथ में लिखा हुआ है, भेष भया जब पांच हजारा, एक दिन यूं कह के बचन उचारा। हम या जग सु भय उदासा, अब निज धाम करेंगे वासा। यह षट मास पहल यूं भाखी, दो दिना आगे फिर आखी।
पांच हजार शिष्य हो गए थे उनके, और उनके सम्मुख ये बात कहा कि अब हम अपने धाम जाएंगे, संसार से मेरा मन हट चुका है। ये सुनकर के उनके प्रिय शिष्य राम रूप जी शोकातुर होकर के सुबकियां भर भर के जोर जोर से रोने लगे। उन्होंने राम रूप जी को हृदय से लगा लिया और कहा, रो नहीं बेटा, भगवान की आज्ञा जब तक रहती तभी तक रहा जाता है। उन्होंने लीला सागर में वर्णन इसका है कि इस तरह से कहा, हमरा तुम हृदय में वासा, बिछुड़े नहीं सुनो सुख रासा, भक्ति प्रचारन प्रभु पठाए, अब हरिण निज धाम बुलाए। शोक न कर कछु चित्त में, सुनो शिष्य सुखमान, धीरज धारो हरि भजो मेरे जीवन प्राण। तुम तन तजी आई हो जल्दी मेरे पास, रहें सदा दंपत निकट, निरखें रास विलास। कितनी सुंदर बात कही महाराज जी ने। चरणदास जी महाराज ने कहा कि बेटा तुम तो मेरे हृदय में हो, काहे चिंता करते हो? अब तुम अपने हृदय में अपने गुरु और अपने भगवान को बसा करके आनंद से रहो, मैं तुमको भूलूंगा नहीं। और भक्ति का प्रचार करने के लिए भगवान ने बुलाया था, उनकी आज्ञा से मैं आया। अब प्रभु अपने धाम में बुला रहे हैं तो अब भगवान के पास जाऊंगा। और तुम शोक नहीं करो, अरे तुमको मेरी आज्ञा अनुसार सेवा कार्य भगवान का करना है। तुम भी थोड़े दिन बाद मेरे पास आओगे, मैं भगवान के धाम जा रहा हूं ना, तुम भी मेरे पास थोड़े दिन बाद आओगे। और आगे जो बात कही बहुत अद्भुत, रहें सदा दंपति निकट निरखें रास विलास। बोले मैं निरंतर प्रभु का रास विलास का दर्शन करूंगा, गोलोक में राधा कृष्ण के पास रहूंगा और कुछ समय बाद तुम भी आ जाओगे मेरे पास। इसलिए रो नहीं पुत्र। शिष्य राम रूप था नाम शिष्य का, बहुत प्रिय था। महाराज जी को तो सभी प्रिय थे, लेकिन राम रूप गुरु जी से बहुत प्रेम करता था। और गुरु जी से जो प्रेम करता है ना, गुरु के वास्तविक तत्व को वही जान पाता है। जैसे भगवान के प्रति जिसका प्रेम हो, भगवान के तत्व को वही जान पाता है। और शरीर त्यागने को जो दो दिन रह गए, तब फिर उन्होंने कहा, आप दो दिन बाद हम निज धाम को चले जाएँगे। बारह वर्ष पहले एक बार बताया था, छह महीने पहले बताया था, और जब दो दिन रह गए तब बताया अपने शिष्यों को कि हम दो दिन बाद अपने धाम को चले जाएँगे। राम रूप जी ने पूछा कि कृपा करके ये बताएँ कि आप किस प्रकार शरीर त्यागेंगे। तो उन्होंने उत्तर दिया, मैं चाहूँ तो शरीर उड़ करके जा सकता हूँ। भक्तों, ये सामर्थ्यवान पुरुष कुछ भी कर सकते हैं। भगवान रामानंदाचार्य जो ठाकुर जी के, राम जी के अवतार थे, इसलिए अंतर्धान हो गए, अपने शंख सहित केवल खड़ाऊ छोड़ा था। ऐसे चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथ भगवान में विलीन हो गए थे, स्वयं भगवान थे। प्रहलाद जी के अवतार कबीरदास जी अंतर्धान हुए थे, केवल पुष्प बचे थे, फूल फूल। ऐसे भी जा सकते थे, कह रहे हैं। उन्होंने कहा शिष्यों से कि मैं चाहूँ तो शरीर उड़ जाऊँ, पर मैं ऐसा नहीं करूँगा। सबके सामने योग बल से चार घड़ी रात्रि रह जाने पर ब्रह्मरंध्र से शरीर त्याग दूँगा। चार घड़ी रात रह जाए अर्थात ब्रह्म मुहूर्त में। ऐसा उन्होंने खुद कहा था महाराज जी ने। अपने शिष्यों से महाराज जी ने कहा, चाहो हो अलोप फिर यहाँ दृष्टि न आऊँ, चाहूँ देह समेत नूर में नूर समाऊं। मतलब अंतर्धान भी हो सकता हूँ और देह सहित भी अपने जा सकता हूँ। और मोह शक्ति उड़ जाने की पय अब ऐसे ना करी हूँ। उड़ जाने की शक्ति है लेकिन ऐसा करूँगा नहीं। तन त्यागूं सब देखत योग सिद्ध काज करूँ। सब कार्य करते हुए अपने शरीर को योग के बल से त्यागूँगा, ब्रह्मरंध्र से निकल के जाऊँगा। दो दिन बीते जाएँगे परम धाम को तात, दशम द्वार की गैल हो चार घड़ी रहे रात। सारी बात प्रत्यक्ष बता दिया, चार घड़ी रात रहेगी तब दशम द्वार ब्रह्मरंध्र का भेदन करके जाऊँगा, ऐसे बोल दिया गुरु जी ने। भक्तों, जब महाराज जी ने सब बात अपने मुँह से बता दी, तब तो ये सूचना बड़ी जोर से फैली चारों तरफ। दिल्ली के भक्तों, शेखों और मुल्लाओं की भीड़ उमड़ पड़ी।
हिंदू मुसलमान सब लोग जो उनको जान गए थे कि एक महान सिद्ध पुरुष हैं, सब दौड़ पड़े महाराज जी के आश्रम की ओर। दूर दूर से उनके शिष्य सेवक भी आ गए, क्योंकि दो दिन पहले ही बतला दिया था उन्होंने। और संवत अठारह सौ उनतालीस मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी चार घड़ी रात रहते महाराज जी अपने पद्मासन से भूमि पर बैठ गए। सेवकों से बोले, अब मेरे निकट कोई मत आना, आना तब जब एक शब्द सुनाई पड़ेगा, आवाज सुनाई पड़ेगी तब आना। सब लोग उनको छोड़कर उनकी आज्ञा अनुसार दूर चले गए। तब वे जुगल अर्थात भगवान श्री राधा कृष्ण के ध्यान में बैठ गए। सच्चे भक्त थे भगवान के, योगी तो थे, महान सिद्ध योगी थे, लेकिन महान कृष्ण भक्त थे, राधा कृष्ण के भक्त थे। भगवान श्री राधा कृष्ण का ध्यान लगा के बैठ गए और ब्रह्मरंध्र से प्राण त्याग करके निज धाम को उड़ गए, चले गए शरीर को छोड़कर। सुमिर जुगल पद परम सनेही, गए निज धाम छाड़ कर देही। संत विलास ग्रंथ में लिखा है। उसी समय आकाश में एक दिव्य प्रकाश हुआ और अष्ट सुगंधों की आकाश में वर्षा सी हो गई। चारों तरफ सुगंध ही सुगंध, अष्ट सुगंध। और ब्रह्मरंध्र फटने का एक शब्द जोर का हुआ, जिसे सुनकर के भाग करके लोग आए और उनकी जय जयकार बोल रहे हैं। भक्तों, भयो प्रकाश गगन के माही, धाये सब देखे प्रभु नाही। अष्ट सुगंध वर्षा द्रव्य, उत्सव संतन भीड़। महाराज जय जयकार तो लोग बोल रहे थे, लेकिन आंखों से आंसू गिर रही थी। जो भक्त थे, जो शिष्य थे, पांच हजार तो शिष्य ही थे, और जो भक्त थे उनको मानने वाले वो सब अपार थे। चरणदास जी महाराज की जय जयकार कर रहे थे, लेकिन आंखों से आंसू गिर रहे थे सबके। आकाश में प्रकाश दिखलाई पड़ गया था। आवाज और सुगंध सब लोगों को आवाज सुनाई पड़ी और सब लोगों को अष्ट सुगंध का नासिका से पूरा अनुभव हुआ।
लीला सागर ग्रंथ में वर्णन है। घड़ी चार सब रैन रहाई, दशम द्वार फट शब्द कराई। बाजे अनहद बजे घनेरे, सुन सुन साधु जो आए नेरे। ऐसे बाजे बजे सुनको सुनाई पड़े। जय जयकार सुनायो, जय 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 जयकार सुनायो, लख मस्तक लही देह तजायो। श्री चरणदास जी महाराज ने अपने जीवन काल में राजा महाराजाओं के आग्रह पर भी कभी किसी से ज़मीन जागीर नहीं ली। अपने बाद भी अपने शिष्यों को उनके नाम से ज़मीन आज भेंट लेने को निषेध कर दिया। उन्होंने अपने शिष्यों को कभी किसी प्रकार का भेदभाव नहीं रखा। और यही कारण था कि शिष्यों में जब भेदभाव नहीं रखा तो किसी एक को उत्तराधिकारी भी कैसे बनाए? क्योंकि वे सब शिष्यों को बराबर मानते थे वो। उनके 109 प्रधान शिष्य थे। उन्होंने अपने में से तीन को अपने अपने निष्ठा के अनुसार संप्रदाय का आचार्य मान लिया। और वे थे स्वामी रामरूप जी, श्री गोस्वामी जुक्तानंद जी और सहजोबाई जी। तो सहजोबाई की चरितावली मैं आपको सुना चुका हूँ भक्तों। और ये जो तीन थे, स्वामी राम, जुक्तानंद और सहजोबाई, इन तीनों के गद्दी स्थान संप्रदाय के मुख्य स्थान श्री चरणदास जी महाराज के स्थल के निकट ही हैं। भक्तों, चरणदास जी के अनेक ग्रंथ होते हुए भी उनके सिद्धांत के संबंध में विद्वानों में कुछ थोड़ा सा भ्रांतियाँ भी हैं। ये स्वाभाविक है क्योंकि उनकी जीवन शैली और लेखन शैली दोनों बहुमुखी और समन्वयात्मक थी। उनके जीवन के या उनकी वाणियों के किसी एक पक्ष को लेकर सिद्धांत को निर्धारित करना एक भूल सी लगती है भक्तों। उन्होंने श्रीमद् भागवत को मूलाधार मान करके ज्ञान, कर्म, योग और भक्ति का समन्वय करने का अद्भुत प्रयास किया। इसलिए उन्होंने भक्ति के साथ ज्ञान, भक्ति के साथ कर्म और भक्ति के साथ योग का वर्णन किया। सगुण के साथ निर्गुण का भी वर्णन किया। और कुछ विद्वानों ने उनकी निर्गुण परक रचनाओं को देख करके उनको निर्गुणिया साधु समझा। लेकिन जो सही ढंग से उनके निकट पहुँचे और पहचान पाए, उन्होंने समझा कि नहीं नहीं, ये तो महान कृष्ण भक्त थे, राधा कृष्ण के भक्त थे।
अब महाराज जी तो अपने भगवत धाम चले गए, राधा कृष्ण के धाम, गोलोक धाम, लेकिन उनके शिष्य लोग बाद में हुए हैं। उन शिष्यों और महाराज जी के ग्रंथ और उनके उपदेश की थोड़ी चर्चा मैं कल और करूंगा आपके सम्मुख। अभी उनके चरणों में प्रणाम कर रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।